पार्तिया ओलम्पिक संग की अध्यक्षा पीटी उशा भी अभी पेरिस में हैं। प्रधान मंत्री जीने स्वयम उसके साथ बातचित करके उचित कार्यवाही करने के लिए उचित एक्षन लेने के लिए भी उसको कहा गया। विनेश मंगलवार 6 अगस्ट को तीन मुकाबले जित कर 50 केजी रेस्लिंग ओलम्पिक में फाइनल में पहुचने वाली पहली भारती महिला रेस्टर बनी थी। सेमी फाइनल में उन्होंने क्यूबा की पहलवान गुजमान लोपेजी को क्वार्टर फाइनल में उक्रेन की ओक्साना लिवाच और प्री क्वार्टर फाइनल में वर्ल्ड चंपियन जापान की युई सुसाकी को 3-2 से माब दी थी। उन्हें बुद्धवार 7 अगस्ट की रात करिब 10 बजे गोल्ड मेडल के अमेरिकी रैसलर सारा एन हिल्डर ब्रांट से मुकाबला करना था। जहां तक उनकी तैयारी हेतू सहायता का प्रश्ण है। पारत सरका ने विनेश फोगात की उनकी आवश्चक्ता के अनुसार हर संबो सहायता प्रदान की है। उनके लिए पार्सनल स्काप भी न्यूक्त किये गए हैं जो अपने क्षेतर के विशरशग्य है। उनके साथ हंगरी के विख्यात कोच ओलेर अकोस और फिजियो अर्श्विनी पार्टी हमेशा रहते हैं। वो ओलम्पिक के लिए इनके अतिरिक्त व्यक्तिकत सहायक स्टाप जैसे विबीन स्पारिंग पार्टनर्स स्टेंथ और कंडिशनिंग विशरशग्या के लिए वित्ती सहायता प्रदान की गई। जिसका वीवरन इस प्रकार है। ओलेर अकोच कोच के रुप में उसके साथ थे। स्पेन के ग्रेट पिक्स में भाग लेने के लिए वित्ती सहायता साथी 3 जुलाई से 13 जुलाई 2024 दस दिन तक मेडरिट स्पेन के अंत्रास्टिक प्रसिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त वित्ती सहायता इसके अलावा फ्रांस के बुलौन सु मेर में पूर्वा ओलम्पि प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरीक्त सहायता की है। प्रशिक्षन शिवीर के लिए टाटा ओलंपिक सेंटर हंगरी में 10 जून से 21 जून दोजार चौश ग्यारत दिन तक आंत्राश्टी प्रशिक्षन शिवीर में भाग लेने के लिए भी वित्ती सहायता की है। 13 जुलाई 2023 से 16 जुलाई 2023 चार दिन तक बुड़ापेश्ट अंगरी में 4 रैंकिंग सीरीज में भाग लेना और 10 से 16 जुलाई 2023 सोलो दिन तक बुड़ापेश्ट अंगरी में प्रशिक्षन शिवीर हैतू इसको वित्ती सहायता की है। वेनने के बुलगेरिया में 10 ग्यारा 2022 से 3 वारा 2022 तक प्रशिक्षन के लिए वित्ती सहायता दी है। उनके रिहाय प्रकिरिया के लिए आवर्शक वूप करण खरीदने के लिए भी वित्ती सहायता की गई है। 2020 टोक्यों ओलम्पिक चक्र में 1,098,224 रुप्य का आर्थिक सहयोग उसको किया गया था। 224 पेरिस ओलम्पिक चक्र में भी टार्गेट ओलम्पिक पॉडियम स्कीम में 53,35,746 और वार्शिक ट्रेनिंग एवन्स पर्दा केलेंडर में 17,10,000 पूर मिला के 17,45,75 रुपया हमारे खेलाडी को आर्थिक सहायता करके उसको सक्षम करा थे। से रगु नंदन राव तो यूवा मामले और खेलों मामलों के मंत्री मंसुक मांडवियर ने अभी संसद में ये बयान दिया है जिसमें उन्होंने स्पष्ट तोर पर कहा है लोकसभा में कि सरकार ने किस तरह से सुविधाय दी थी इस बात पर भी उन्होंने कहा कि विनिश फोगाट का मेडल जो शिना गया या उनको नहीं मिर पाएगा योग्य घोशित हुई है उस पर भी भारत सरकार ने अपनी तरफ से जो हो सकता था वो अपील करने की कोशिश किये है भारती ओलंपिक संग के संपर्क में वो है और सब के साथ उन्होंने साजह किया वो निराशा या उस बात को जिस आने की वजह से